दाहिने हाथ को जोर लगाने वाले मुश्किल या कठिन कामों के लिए रखा गया था। बाएं हाथ को कोमल सौम्यकारियों के लिए रखा गया था। ये एक योगिक सिध्धान्त है कि आप ताकत लगाने वाले काम के लिए अपने बाएं हाथ का उपयोग नहीं करते हैं, क्यूंकि बाएं और को दिल को संचालित करने की जिम्मेदारी होती है, जो कोई छोटी बात नहीं है। ऐसा लगता है कि इसे एक तरह से हीन माना जाता है और इसके इस्तमाल को दबाया जाता है। मैं जानना चाहूंगी कि इसका मूल कारण क्या है और इसके अलावा मुझे पता है कि बाएं हाथ मस्तिश्क के दाएं हिस्से से जुड़ा है जो समगर सोच और सहज ग्यान और इस ये बाएं हाथ का दमन करने की बात नहीं है अलग-लग हाथों के अलग-लग उप्योग है सभी भारती अपना सिर नीचे जुका रहे हैं वे नहीं चाहते कि मैं इसके बारे में बात करूँ और अतीद में बहुत शक्तिशाली की टाणू नाशक मौजूद नहीं थे तो बाएं हाथ को एक खास तरीके से इस्तिमाल किया जाता था इतना ही नहीं दाहिने हाथ को ताकत लगाने वाले मुश्किल या कठिन कामों के लिए रखा गया था बाएं हाथ को कोमल सौम्यकारेओं के लिए रखा गया था ये कोई सांस्कृतिक चीज नहीं है वैसे समय के साथ ये एक सांस्कृतिक चीज बन गई है लेकिन ये एक योगिक सिध्धान्त है कि आप अपने बाएं हाथ को कठिन काम करने के लिए इस्तिमाल नहीं करते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि आप, आपका दिल बाईं ओर है या दाईं ओर है। बाईं, आपकी बाईं तरफ है। बहुत कम ऐसे हैं जिनका दिल दाईं ओर होता है। आप उनमें से एक नहीं है. दिल का संचालन बाई और होने के कारण, अगर आप बाई हात वाले हैं, अगर आप अपने बाई हात का उप्योग अधिक कठिन, शारीरिक रूप से कठिन कारियों के लिए कर रहे हैं, तो ऐसा एक शोध है, जो दर्शाता है कि पाई हात वाले लोग, दाईने हात वाले लोगों की तुलना में, और सतन साथ साल कम जीते हैं, क्योंकि बाई और को दिल को संचालित करने की जिम्मेदारी होती है, जो कोई चौटी बात नहीं है, तो बाए हाथ को जोर लगाने वाला काम नहीं करना जाहिए आपको ताकत और संतुलन के मामले में दोनों को संतुलित करना होगा लेकिन सामान्य इस्तमाल में उन सब कामों के लिए दाहने हाथ का उपयोग करना सबसे अच्छा है जिसमें खाश शारीरिक कठनाई या ताकत शामिल होती है आप बाए हाथ का उपयोग एक हलके तरीके से करते हैं इस संस्कृति में अधिकान्श कारियों में जिनमें संतुलन की आवशक्ता होती है उनमें दोनों हाथों का उपयोग करना होता है अगर आपको कुछ प्राप्त करना है तो भारत में कोई भी इस तरह से अपना हाथ नहीं बढ़ाता यह हमेशा ऐसे होता है आपको दोनों हाथों का उपयोग करना चाहिए अगर आप कुछ देना चाहते हैं तो आप इस तरह नहीं देते आप उसे अपने दोनों हाथों से देते हैं. तो जिस किसी चीज में संतुलन की आवशक्ता होती है, आप अपने दोनों हाथों का उपयोग करते हैं. ऐसी कोई भी चीज जिसमें शारीरिक रूप से कठिन कारे की जरूत होती है, आप सीधे हात का उप्योग करते हैं. कुछ दूसरे कारेों के लिए आप बाए हात का इस्तिमाल करते हैं. ये ऐसी समझ है, जो शरीर को एक खास तरीके से देखकर आई है. अगर आप अपने बाए हात का उप्योग करते हैं, तो आपका बाया या दाहिना मस्तिष्क सक्रिय नहीं होता. नहीं ये वैसे काम नहीं करता, वरना सभी बाए हात वालों का मस्तिष्क अपने उफान पर होता. जरूरी नहीं कि वैसा हो. उर्जा की द्रिष्टी से, अगर आपका बाया हिस्सा अधिक सक्रिय है, तो संभव है कि आपके मस्तिश्क का सहज ग्यान आयाम सक्रिय हो जाए ऐसा नहीं कि ये असंभव है हम जानते हैं और हमारे पास बाईयोर के लिए बहुत सारी साथनाएं हैं अगर आप देवी मंदिर गए हैं तो सब कुछ बाईयोर है क्योंकि आपके भीतर ये इडा है, ये पिंगाला है, ये पुलिंग है, ये स्त्रीलिंग है स्त्रैन को एक खास तरीके से संभाला जाना चाहिए और पौरुष को बहुत अलग तरीके से क्योंकि पौरुष और स्त्री के मुख्य लक्षन मूल रूप से अलग हैं ये इसका सवाल नहीं है कि ये, देखिए लोगों के लिए सोचना बहुत अपरिपक्व है कि कौन सा बहतर है, एक अपरिपक्व मन ही ये सोच सकता है कि कौन सा श्रेष्ट है, ये श्रेष्टता का सवाल नहीं है, ये एक अंतर है, अगर आप अंतर को नहीं पहचानते, तो आ आप जीवन के प्रती समवेदनशील नहीं होंगे. अगर आप हर चीज़ को बराबर करने की कोशिश करते हैं, तो जीवन के बारे में पूरी समवेदनशीलता चली जाएगी. आपको अंतर को पहचानना होगा. लेकिन जरूरी नहीं है, ये अंतर एक भेदभाव की प्रक्रिया का रूप ले ले. अंतर अंतर होते हैं. इनकी प्रकृती भेदभाव की नहीं है. अभी पुरुशों को इस कुंड में जाने की अनुमती नहीं है. ये भेदभाव है. ये बस एक अंतर है. तो दाएं और बाएं को अलग-अलग तरह से इस्तिमाल करते हैं ऐसा नहीं है कि एक दूसरे से श्रिष्ट है वो अलग हैं और उने अलग तरीकों से काम में लिया जाना चाहिए कि एक दूसरे से श्रिष्ट है